नमस्कार दोस्तों, Electoral Bond भारतवर्ष के इतिहास का सबसे बड़ा घोटाला है। यहाँ रिश्वत के तौर पर चंदा लिया गया, बदले में सरकार ने चंदा देने वालों को बड़े-बड़े ठेके दिए, सरकारी लाभ दिए। पहले ईडी से डराया, फिर ईडी से बचाने के लिए चंदा लेकर मामले को खत्म कराया। दोस्तों, रिपोर्ट से बताती हैं कि पार्टियों को चंदा देने वाले टॉप 30 उद्योगपतियों में 14 नाम ऐसे हैं जिन पर ईडी या फिर सीबीआई की रेड पड़ी। उसके बाद इन उद्योगपतियों ने पार्टी को चंदा दिया। दोस्तों, जैसे हर डकैत, हर चोर, हर मक्कार का चोरी मक्कारी करने का एक तरीका होता है ना, बिल्कुल वैसे ही जब हम पुरानी खबरों को, चंदे की तारीखों को और चंदा देने वाले उद्योगपतियों के नामों को और उनकी कंपनियों को एक साथ एक जगह पर रखते हैं तो मक्कारी का पूरा खेल डिकोड हो जाता है। ज्यादातर में एक पैटर्न दिखाई देता है। पहले कोई सरकारी एजेंसी इन उद्योगपतियों के यहाँ रेड मारती है, इसकी खबर छपती है, फिर उद्योगपति पार्टी फंड में Electoral Bond से पैसा देता है, उसके बाद उसे या तो बड़ा ठेका मिल जाता है या फिर सरकारी एजेंसी से उसका पीछा छूट जाता है। दोस्तों, आज हम एक एक करके सबूतों के साथ देखेंगे कि किस उद्योगपति पर कब कार्रवाई हुई और कब उनसे पार्टी को चंदा देने के लिए बॉन्ड्स खरीदवाए गए और कब उन्हें सरकार से बड़ा ठेका मिला। पहला नाम है फ्यूचर गेमिंग और होटल सर्विसेज का। इस कंपनी ने 1368 करोड़ के बॉन्ड खरीदे। फ्यूचर गेमिंग और होटल सर्विसेज एक लॉटरी कंपनी है। 2 अप्रैल 2022 को future gaming and hotel services की एक 409 करोड़ की संपत्ति ईडी ने अटैच कर ली और 7 अप्रैल 2022 यानी ठीक 5 दिन बाद इस कंपनी ने चंदे के लिए 100 करोड़ के Electoral Bond खरीद डाले। और हैरानगी की बात यह है दोस्तों कि फ्यूचर गेमिंग कंपनी का कुल टर्नओवर जानते हैं कितना है? मात्र 500 करोड़ का। लेकिन Electoral Bond से चंदा दिया 1368 करोड़ का। है ना इस देश का सबसे बड़ा घोटाला। अभी मैंने शुरुआत ही की है, आगे तो बड़े-बड़े मंत्रियों के नाम हैं जो संसद में खड़े होकर कंपनियों की बड़ाई कर रहे थे और पीठ पीछे उनकी पार्टी चंदा लेकर के उन्हें ठेके दे रही थी। सुनिए, पार्टी को चंदा देने में दूसरा नाम आता है मेघा इंजीनियरिंग का। इस कंपनी ने कुल 966 करोड़ का चंदा बॉन्ड के जरिए दिया। अब चंदे का जादू देखिए या फिर घोटाला देखिए। 11 अप्रैल 2023 को बॉन्ड के जरिए ये उद्योगपति करोड़ों का चंदा देता है और ठीक एक महीने के बाद 12 मई 2023 को मेघा इंजीनियरिंग को 14,400 करोड़ का Thane Borivali twin tunnel project मिल जाता है। है ना जादू? और सुनिए, चंदा देने से 4 साल पहले यानी 2019 में मेघा इंजीनियरिंग पर इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने रेड मारी थी। मतलब पहले रेड मारकर दबाव बनाया गया, फिर 966 करोड़ का चंदा पार्टी ने लिया, फिर कंपनी को ठेका मिल गया। यह है ना, ना खाऊंगा ना खाने दूंगा की सच्चाई। देखिए, यहां खाने में ना मुंह का इस्तेमाल ही नहीं हो रहा है और दुनिया ये समझ रही है कि साहेब बड़े ईमानदार हैं। खैर और सुनिए, इधर गडकरी जी को सुनिए, नौ करोड़ का चंदा देने वाली मेघा इंजीनियरिंग को कैसे सरकार ने ठेका दिया, उसका गुणगान गडकरी जी खुद कर रहे हैं। देखिए कैसे वाहवाही लूट रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट चोरी से चंदा लेने वाला रास्ता बैन नहीं करता तो ये सब कुछ जो सच इस वक्त सबके सामने है वो किसी को मालूम नहीं पड़ता।
हैदराबाद की एक मेधा इंजीनियरिंग करके कंपनी है, उन्होंने काम लिया और फारूक साहब इस एक ही काम में हमारी सरकार ने एस्टिमेट कॉस्ट से पांच हजार करोड़ रुपए की बचत की और ये करके दिखाया।
समझ रहे हो? समझ रहे हो आप?
दोस्तों, चंदे के जरिए भारत के इतिहास में सबसे बड़े घोटाले की लिस्ट में तीसरा नाम जानते हैं किसका है? वेदांता ग्रुप का। 16 अप्रैल 2019 को वेदांता ग्रुप ने Electoral Bond के जरिए उनतालीस करोड़ छाछठ लाख रुपए का पार्टी को चंदा दिया और इसके ठीक नौ दिन के बाद, तारीख याद रखिएगा, ठीक नौ दिन के बाद वेदांता को राजस्थान में बारह हजार करोड़ का प्रोजेक्ट मिल गया। मतलब चंदा दो ठेका लो। और भाषण देखिए, न खाऊंगा न खाने दूंगा। सरकार किसकी थी राजस्थान में? Congress की। और चंदा किसे मिला, अंदाजा लगाइए। अब चौथा नाम देखिए और चंदे के बाद का इत्तेफाक भी देखिए। चंदा भगवान की पूजा हो गई, ऐसा लग रहा है कि जिसने जिसने जितना दिया उसकी मुराद पूरी हो गई। अब देखिए, जिंदल स्टील एंड पावर ने 7 अक्टूबर 2022 को 22 करोड़ रुपए का चंदा दिया। ठीक तीन दिन बाद, तीन दिनों बाद 10 अक्टूबर को गियर पाल्मा कोल माइन इनकी कंपनी को मिल गई। इतना फास्ट रिजल्ट तो भगवान जी भी नहीं देते हैं भाई। चंदे का प्रसाद पार्टी पर चढ़ाओ और ठेका ले जाओ, ये योजना सरकार को अब लॉन्च कर देनी चाहिए मुझे लगता है। खैर, अब अगला देखिए, पांचवा नाम है शिरडी साई इलेक्ट्रिकल्स का। इसकी कहानी देखिए, इस पर दिसंबर 2023 में छापा पड़ा। इसके बाद जनवरी 2024 में कंपनी ने 40 करोड़ का चंदा दे दिया। आईटी, ईडी वगैरह के छापे के बाद कंपनियां टूट जाती हैं, लेकिन भारत में छापे के बाद चंदे के लिए पैसा फट पड़ता है। गजब का खेल चल रहा है। अब ये छठी कंपनी देखिए दोस्तों, इसका नाम है टोरेंट पावर। इस कंपनी ने साढ़े छियासी करोड़ का चंदा दिया और इसके बदले में इसे गुजरात में सैंतालीस हजार करोड़ की सरकारी डील मिल गई। सब दिखाती चल रही हूं, आप देखते रहिएगा। सातवीं कंपनी देखिए, इसका नाम है हल्दिया इंजीनियरिंग लिमिटेड। इस पर 2020 में एसबीआई की रेड पड़ी थी और इस कंपनी ने 377 करोड़ रुपए Electoral Bond के जरिए चंदा दे दिया। अब इसको रेड पड़ने के बाद चंदा देना याद आया। ठीक वैसे ही है जैसे मुसीबत पड़ने के बाद लोगों को ईश्वर याद आता है, वैसे ही कंपनियों को छापे के बाद पार्टी को चंदा देना याद आ जाता है। वाह, जैसे बिजली कटने के बाद या फिर फोन कटने के बाद याद आता है कि अरे बिल भरना है, बिल्कुल वैसे ही छापा पड़ने के बाद कंपनियों को याद आ जाता है कि अरे बॉन्ड से चंदा देना है। क्या चुनावी बॉन्ड के पीछे वसूली का एक नेक्सस काम कर रहा था? ये बहुत बड़ा सवाल है और तमाम सवालों पर बात करेंगे, अभी सुनते जाइए। Electoral Bond से चंदा देने वाली ये आठवीं कंपनी का नाम देखिए, यशोदा सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल। इस पर 2020 में इनकम टैक्स ने छापेमारी की थी और इस कंपनी ने अगले साल 2021 में Electoral Bond के जरिए एक सौ बासठ करोड़ रुपए का चंदा दे दिया। देखा, छापा पड़ते याद आ गया कि गुरु चंदा नहीं दिया है।
चंदा नहीं देंगे तो चाचा जी ने नहीं देंगे। रोज एजेंसियों से छापा मरवाएगा और बताएगा कि मैं भ्रष्टाचारी को बख्शूंगा नहीं, ये मेरी गारंटी है। खैर, अब ये नवी कंपनी देख लीजिए, डीएलएफ कमर्शियल डेवलपर्स लिमिटेड। इस पर 2019 में सीबीआई ने जमीन के एक मामले में कार्रवाई की थी। इसको चंदा देना याद नहीं आया था। फिर 2023 में गुरुग्राम में भी इसके दफ्तरों पर ईडी ने छापा मारा। फिर इस कंपनी को ब्रह्म ज्ञान हुआ और इसने 130 करोड़ रुपए के इलेक्टोरल बॉन्ड्स खरीद डाले और चंदा दे दिया। अब ये कंपनी वाले बड़े सुकून में जी रहे हैं। इसका नाम है bright star investment private limited. इन्होंने 2019 में 10 करोड़ का चंदा दिया और 2022 में असम की हिमंता सरकार ने इस कंपनी के साथ मेडिकल इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए एमओयू साइन कर दिया। 10 करोड़ देने के बाद समय थोड़ा ज्यादा लग गया, लेकिन पैसा ज्यादा देते तो महीनों का काम मिनटों में हो जाता। लेकिन फिर भी अब 10 करोड़ के चंदे के बाद कुछ तो मिला। अवतारी महापुरुष क्या वैसे भी देर है, अंधेर थोड़ी है। ज्यादा देने वालों के लिए सेवा में कुछ समय लग जाता है। बारहवीं कंपनी देखिए, नाम है हीट्रो। इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने इस ग्रुप पर छापा मारकर 550 करोड़ की संपत्ति अटैच की। फिर इस कंपनी को रहस्यमय और धरती से लुप्त हो चुके बॉन्ड से पार्टी का पैसा देने का ज्ञान प्राप्त हो गया। 7 अप्रैल 2022 को करोड़ों के बॉन्ड खरीद डाले। अब ये कंपनी राहत में है और अपना धंधा ठीक से कर रही है। तेरहवां नाम देखिए, बोर तो नहीं हो रहे हैं? क्यों बोर हो रहे हैं क्या? अरे तो लीजिए, एक मजेदार कंपनी का कच्चा चिट्ठा खोलकर दिखाती हूँ। इस कंपनी का नाम है नवयुगा इंजीनियरिंग कंपनी लिमिटेड। ये वही कंपनी है जिसकी टनल में 41 मजदूर फंस गए थे। इतनी घटिया टनल इसने बनाई थी, एक भी मानक का पालन नहीं किया था। लोग इस कंपनी पर कार्रवाई की मांग पे मांग कर रहे थे, लेकिन सरकार की घी, घी बंधी हुई थी। कंपनी के आगे हाथ बांध कर खड़ी हुई थी। जानते हैं क्यों? इसलिए क्योंकि इन भैया ने पार्टी को चंदा देकर अपना लाइफ इंश्योरेंस पहले से ही करा लिया था। 12 नवंबर 2023 को मजदूर फंसे। उससे पहले 2019 में इस कंपनी ने 30 करोड़ का चंदा देकर और फिर 2022 को 10 करोड़ का चंदा देकर चौकीदार का मुंह सिल दिया था। दोस्तों, Electoral Bond के चंदे में बहुत ताकत थी। हबस हबस के खाने वाला कहता था कि ना खाऊंगा ना खाने दूंगा, और चंदा देकर कंपनियां ठेके ले रही थी। और इसीलिए जब सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस ने एसबीआई से कहा कि चंदे की लिस्ट दिखाओ, तो एसबीआई की घी बंद गई। बोला चुनाव के बाद 30 जून को दिखाएंगे जी। एसबीआई को अपने आका की बहुत चिंता थी। अभी भी चीफ जस्टिस माने नहीं है। फिर से एसबीआई को फटकारा है और कहा है कि बॉन्ड पर छपा हुआ यूनिक नंबर दो, 18 तारीख तक बताओ, और यह भी बताओ कि किस किस कंपनी वाले ने किस पार्टी को कितना पैसा दिया। आरबीआई ने भी Electoral Bond में मनी लॉन्ड्रिंग की आशंका जताई थी। यह आजाद भारत का कानून बनाकर किया गया बहुत बड़ा घोटाला है जिस पर सरकार चुप है।
मोदी जी के मुंह से Electoral Bond का बात तक नहीं निकल रहा है। पूरे खेल में इस बात को भी डिनाई नहीं किया जा सकता है कि फेक और शेल कंपनियों को सिर्फ पैसा डोनेट करने के लिए बनाया गया हो। एसबीआई की तरफ से जो डेटा दिया गया है उसमें बड़ा झोल है। दोनों लिस्ट में बॉन्ड खरीदने वालों और उन्हें कैश कराने वालों के तो नाम हैं, लेकिन यह पता नहीं चलता है कि किसने ये पैसा किस पार्टी को दिया। फिलहाल तो इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे एक वीडियो के साथ ऐसे ही एनालिसिस के साथ। जुड़े रहिए हमारे साथ। राम राम, दुआ सलाम, जय हिंद।